उत्तराखंड क्रांति दल के केंद्रीय महामंत्री सुनील दयानी ने कहा है कि सिविल सोसाइटी की ओर से प्रदेश में सख्त भू कानून की मांग को लेकर 10 दिसंबर से 1000 किलोमीटर की यात्रा शुरू होनी थी, लेकिन सीडीएस जनरल बिपिन रावत के निधन की वजह से यात्रा को स्थगित कर दिया गया था। आपको बता दें के समर्थित यात्रा आज से शुरू होगी। कार्यकर्ता गांधी पार्क में एकत्रित होकर मुख्यमंत्री आवास कूच कर जन जागरण यात्रा शुरू करेंगे। बेरोजगार प्रशिक्षण डिप्लोमा फार्मिस्ट महासंघ के बैनर तले रोजगार फार्मिस्ट नियुक्ति समेत कई मांगों को लेकर आज मुख्यमंत्री आवास कूच करेंगे। फार्मिस्ट के सीएम आवास कूच को कांग्रेस ने भी समर्थन दिया है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गौदियाल और अन्य कार्यकर्ता भी कूच में शामिल होंगे। उत्तराखंड के टिहरी गढ़ के देवप्रयाग विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। राजनीतिक पार्टियाँ जनता के बीच पहुंचकर आने वाले विधानसभा चुनाव में अपने पक्ष में वोट मांगने की लोगों से अपील कर रही हैं। उत्तराखंड क्रांति दल की तरफ से कीर्ति नगर में जनसभा का आयोजन किया गया। इससे पहले यूकेडी की तरफ से मलेथा से चौरास तक रैली भी निकाली गई, जिसमें सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ता मौजूद रहे। जनसभा को संबोधित करते हुए यूकेडी के केंद्रीय अध्यक्ष दिवाकर भट्ट ने वर्तमान बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा और कहा कि बीजेपी कांग्रेस ने राज्य को लूट लिया है। उन्होंने कहा कि यूकेडी ने राज्य बनाने के लिए लड़ाई लड़ी थी और अब राज्य बचाने के लिए भी एक लड़ाई लड़ रहे हैं।
यहाँ नौकरी उसको दी जाएगी जो मूल निवासी होगा। मूल निवास के लिए हम डिस्कस करना चाहते हैं, सरकारें बैठे, सब बैठे हम, और ये तय करें कि वो कौन से वर्ष से हमको मूल निवास बनाना है। भाई अगर 1950 की जगह 1960 पर आते हैं तो हम तैयार हैं, डिस्कस तो करो, पर यह नहीं कि 2000 में राज्य बना, जितने यहाँ आए थे सब मूल निवासी हो गए, ये कैसे हो सकता है? पहली बात। दूसरी बात बहुत साफ है, इस राज्य के अंदर कोई भी इंस्टीट्यूशन या इंडस्ट्री लगेगी उसमें हमारा ही आदमी होगा, बाहर का यहाँ घुस नहीं पाएगा। चाहे कुछ करना पड़े, करा हमने पहले भी, आज भी करेंगे।